आज का हमारा टॉपिक बड़ा इंटरस्टिंग टॉपिक है ये एक वाटर एटियम है ये टिपिकली रिजिदेंशल सुसाइटिस के लिए बनाया है जिसमें हर सुसाइटी मेंबर को एक इस तरह का RFID कार्ड दिया जाएगा और RFID के इच स्वैप पर जैसे यूजर आएगा और मशीन के सामने इस कार्ड को स्वैप करेगा तो उस टाइम पर उसको पांच लीटर फ्रेश वाटर दे दिया जाएगा तो यहाँ पर फ्रेश वाटर स्टोड है और यहाँ पर हमने अपनी टंकी मतलब एक बकेटर किया जिसमें ये पानी जाके स्टोड होगा तो लिट और इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें इस नंबर पे कॉल करें थैंक्स लॉट सो लेटर स्टार्ट प्रोजेक्ट फरस्ट मैंने ये दो कार्ड के साथ इसको बनाया है हम इसमें बहुत से कार्ड भी यूज कर सकते हैं तो मैं मैं पहला ये कार्ड यूज करता हूं स्टार्ट स्टार्ट यो सी वाटर लेबल इस बकेट में नीचे जा रहा है और इस वाले बकेट में पानी भग रहा है पांच लीटर पूरा होने के बाद ये बन्द हो गया नव लेट अग्स सी कि 5 लिटर होने के बाद यह पानी बंद हो जाता है You can see here मैं वापस से दूसरे कार्ट से इसको स्वाइब करता हूँ You can see पानी वापस से इसमें भरने लगा और यह लेबल वापस से कम होने लगा So इस तरह से हम एक सोसाइटी के भीतर on each shot 5 लिटर पानी users को दे सकते हैं Thanks So यह दूसरी बार इसने पूरा किया Thanks a lot for watching the video